Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday dear Happy birthday to you. Hello friends, आज का दिन मेरे लिए बहुत स्पेशल है। आज मेरे बेटे अफान का Birthday है, आज मेरी नीस नूरी का Birthday है और आज मेरा स्टूडेंट सोनू उसका भी Birthday है। इसीलिए आज का दिन मेरे लिए बहुत स्पेशल है। तो आज मैंने फैसला किया है कि आज मैं वो English sentences आपको सिखाऊंगा जो Birthday के दिन बोली जाती है। वैसे तो मैं Birthday नहीं मनाता, पर Birthday के दिन बोली जाने वाली English sentences तो सिखा ही सकता हूँ ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला and most important sentence, happy birthday. जी हाँ, happy birthday. Many many happy returns of the day. Many many happy returns of the day. Wish you a very happy birthday to you. Wish you a very happy birthday to you. May you live long. May you live long. May your dreams comes true. Hope your dreams comes true. और आजकल सोशल मीडिया पे तो लोग शॉर्ट मैसेजिंग करने लगे हैं, जैसे Happy Birthday को लिखते हैं हैप्पी बी डे, और आजकल तो एकदम शॉर्ट कर दिया उसको एच बी डी। जी हाँ, H B D, happy birthday का शॉर्ट फॉर्म। गलत नहीं है ये, पर अगर स्पेशल डे पे अगर आप एक स्पेशल sentences लिखेंगे और एक प्यारा सा मैसेज करेंगे तो उसको बहुत अच्छा लगेगा। चलिए, तो अगर आपको कोई Happy Birthday wish करता है, चाहे किसी भी तरीके से विश करता है, तो आप thanks कैसे बोलेंगे? इसके लिए मैंने एक video बना रखा है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप चाहे तो देख सकते हैं। और अगर आप किसी का Birthday गलती से भूल गए और आज आपको याद आता है और आप अफसोस करते हैं कि ओ शिट, कल उसका Birthday था, मैंने विश नहीं किया, तो आप आज भी विश कर सकते हैं। जी हाँ, happy belated birthday to you, happy belated birthday to you. अगर आपसे कोई पूछता है कि आपकी उम्र क्या है, हाउ ओल्ड आर यू, तो आप क्या बताएंगे? वैसे तो हिंदुस्तान में कहावत है कि लड़कों से उसकी सैलरी और लड़कियों से उसकी उम्र नहीं पूछते, पर अगर कोई पूछ ले तो आप क्या बोलेंगे? अगर आपकी उम्र 10 साल है तो आप बोलेंगे I am 10 years old, और अगर आपकी उम्र 16 साल है तो आप बोलेंगे I am 16 years old. Years old को आप हटा भी सकते हैं, आप सिर्फ बोलना चाहे I am 16।
I am 16. और अगर आज ही आपका Birthday था तो आप बोलेंगे I have just turned 16। अगर आपका Birthday आज या कल या फिलहाल पास्ट में था और आप अभी अभी 16 की हुई हैं तो आप बोलेंगे I just turned 16, I have just turned 16। जी हाँ। और अगर आपका Birthday आने वाला है, आप 16 साल की होने वाली हैं, जैसे ये नवंबर चल रहा है और दिसंबर में आपका Birthday है, जनवरी में आपका Birthday है, तो आप बोलेंगे I am turning 16, I am turning 16। Okay. अगर आपसे कोई पूछता है कि आप कब पैदा हुए, when were you born, आप कब पैदा हुए, when were you born, तो आप बताएंगे I was born in November. I was, इसको प्रेजेंट में नहीं बोलेंगे क्योंकि ये पास्ट की बात है। I was और इसके बाद थर्ड फॉर्म लगाना है क्योंकि ये पैसिव है। I was born in November. और अगर डेट बताना है तो I was born on 17 November. याद रखिएगा, I was born in November but I was born on 17 November. अगर सिर्फ ईयर बताना है तो I was born in 2010। Okay. अगर आपसे कोई पूछता है कि आपका Birthday कब है, when is your birthday, what is your birthday, तो आप बताएंगे my birthday is on 17 November, my birthday is in November. Okay, that's all for today. Please write your birthday also in the comment box. I hope you will do that. And finally, if you want to give gifts, please give 3 gifts. Like, share and subscribe. Thank you.